एन्बे एवोर्ड में यूपी तक की धूँ, यूपी तक.िन को बेस्ट रीजनल वेबसाइट का एवोर्ड आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया यूपी तक बता रहा है क्या है ये आक्ट और इसमें वो कौन सी बाते हैं जिनका वो ऐसे बार-बार हवाला दे रहे हैं ये एक तब लागू किया गया था जब अयोध्या समेत देश भर में राम जनम भूमी और राम मंदिर के लिए आंदोलन चरम बर था तब सरकार को ये अंदेशा था कि कहीं देश के दूसरे हिस्से में दूसरे धार्मिक स्थलों को लेकर भी कोई विवाद उत्पन ना हो जाए 1999 में नरसिम्मा राओ की सरकार ये खास कानून लेकर आई थी इसमें विवस्था दी गई थी कि 15 अगस्थ 1947 को देश में कोई धार्मिक स्थल या पूजा स्थल जिस रूप में था उसी रूप में सुविकार होगा दूसरे धर्म के लोग उस पर अपना दावा नहीं कर मार्ट 2021 में सुप्रीम कोट इस याचिका पर सुनवाई के लिए राजी हो गया है अश्विनी उपाध्याय ने कानून को चनौती देते हुए अपनी याचिका में कहा कि ये कानून हिंदों सिखों जैन और बौध्धों को लेकर उनके वैसे धर्मिक स्थलों को हासिल करने स से रोकता है जिसे इतिहास में बाबर के साशन में ध्वस्त किया गया था सुप्रीम कोट ने इस याचिका को स्विकार करते हुए ग्रह मंत्राले कानून वह नियाय मंत्राले और संस्कृत मंत्राले से संबंद में जवाब मांगा था इसके बाद से ये चर्चा जोर इस अधिनियम को अगर शौर्ट में समझे तो ये उपासना स्थल विशेश उपबंद अधिनियम 1991 है इसका विस्तार जमु कश्मीर राज्य के अलावा संपूर्ण भारत में है 11 जुलाई 1991 से ये अधिनियम लागू माना गया है वहीं अधिनियम के धारा 3,6 और 8 के उपब तो अथवा लोग धार्मिक उपासना का कोई भी स्थल हो सकता है आक के मुताबे कोई भी वेक्ति किसी भी धार्मिक संप्रदाय या उसके अनुभाग के किसी भी उपासना स्थल का उसी धार्मिक संप्रदाय के विभिन अनुभाग के या किसी विभिन धार्मिक संप्रदा या उसके किसे अनुभाग के उपासना स्थल में समपरिवर्तित नहीं करेगा एक्ट के मुताबिक 15 अगस 1947 को विदमान उपासना स्थल का धार्मिक स्वरूप वैसा ही बना रहेगा जैसा वो उस दिन विदमान था हालकि आक्ट में ये भी कहा गया है कि ऐसे किसी अधार्मिक स्थल के स्वरूप में 15 अगस 1947 के बाद समपरिवर्तन हुआ है ऐसे में इस पर फाइल किया गया कोई वाद अपील या कारवाई उपशमित नहीं होगी यानि ऐसे प्रतेकवाद अपील या कारवाई का निप्टारा उपधारा एक के उपबंधों के अनुसार किया जाएगा आक्ट में ये भी कहा गया है कि इस अधिनियम की कोई भी बात उत्तर प्रदेश राज्य के अयुध्या में स्थित राम जनम भूमी बाबरी मस्दित के रूप में लागू नहीं होगी ये जानकारी आपके लिए लाए है यूपी तक वेबसाइट से हमारे साथ ही प्रजेश उपाद्या है बागी तमाम खबरों की अपडेट्स के लिए पढ़े यूपी तक की वेबसाइट इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और साथ-साथ तमाम वीडियो झाल